नमस्कार दोस्तों, अगर आपका घर में कोई भी सीलिंग फ़ैन है तो इस वीडियो को लास्ट तक देख लीजिए। अगर आप इस वीडियो को लास्ट तक देख लेते हैं तो मैं आपको गारंटी देता हूं आपका 400 से 500 रुपया का बचत होने वाला है। तो कैसे बचत होगा मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, ये जितने भी सारे सीलिंग फ़ैन होते हैं, अगर इसमें कभी भी हमारा हाई वोल्टेज चला जाता है तो इसका जो अंदर का वाइंडिंग होता है वो जलने का चांस रहता है और कभी-कभी जल भी जाता है, यानी कि इसका जो अंदर का वाइंडिंग होता है वो हाई वोल्टेज के कारण ख़राब हो जाता है। और दोस्तों, अगर एक बार हमारा वाइंडिंग जल गया यानी कि ख़राब हो गया तो हमें लगभग 400-500 रुपये का खर्चा आता है उसको दोबारा वाइंडिंग करने का, ये आप सभी को पता है। लेकिन अगर हम इसमें एक चीज़ लगा देते हैं तो जब भी हाई वोल्टेज आएगा तो वो हमारा फ़ैन को प्रोटेक्शन देगा और हमारा जो वाइंडिंग होगा वो नहीं जलेगा। तो दोस्तों, वो चीज़ क्या है मैं आपको बता देता हूँ। ये चीज़ है दोस्तों हमारा capacitor, आप लोग देख सकते हैं एक 20 या 25 एम एफ डी का capacitor आप यहाँ पर लगाएंगे तो ये जो हमारा फ़ैन को प्रोटेक्शन देता है। और ये जो एक capacitor होता है ये आपको 50 से 70 रुपये के बीच में मिल जाएगा मार्केट में, कोई भी कंपनी का ले सकते हो, लेकिन सही होना चाहिए। देखिए, capacitor में हमारा दो तार होता है, इसका कनेक्शन कैसे किया जाएगा मैं आपको बताऊंगा। अभी आप सोचेंगे कि एक तो capacitor हमारा फ़ैन में लगा हुआ है और एक इतना बड़ा सा capacitor लगाने से क्या फ़ायदा, तो मैं आपको बता देता हूँ। ये जो capacitor इसमें लगा हुआ है ये दोस्तों हमारा फ़ैन को घुमाने के लिए कैपेसिटी देता है, यानी कि फ़ैन को स्टार्ट होने के लिए ये हमारा पावर देता है। और ये जो capacitor होगा ये हमारा प्रोटेक्शन करेगा हाई वोल्टेज से। और दोस्तों, अगर आप सोच रहे हैं कि ये बड़ा वाला capacitor को इसमें लगाने से ये फ़ैन का स्पीड बढ़ जाएगा या फिर कम हो जाएगा, तो ऐसा कुछ नहीं होगा। नॉर्मल फ़ैन हमारा जैसा घूमता है इसको लगाने से भी वैसा ही घूमेगा। तो चलिए दोस्तों, मैंने आपको प्रैक्टिकली इसको कनेक्शन करके एक फ़ैन के साथ में चला के आपको दिखाता हूँ।
देखिए, इसी फ़ैन के साथ में ये capacitor को कनेक्शन करके इसको प्रोटेक्शन दे के दिखाऊंगा। अभी ये बिल्कुल नॉर्मल फ़ैन है, जैसे सभी घर पर फ़ैन होता है वैसा ही फ़ैन है। तो चलिए अब मैंने इसको चला के दिखा देता हूँ। ये मैंने स्विच को ऑन कर लिया हूँ और ये देखिए ये घूमना स्टार्ट हो गया है। अभी ये जितना भी स्पीड में घूम रहा है आप अच्छे से नज़र कीजिए और अच्छे से देखिए। बाद में मैंने जब इसमें capacitor को लगाऊंगा तब अच्छे से देखना। अभी चलिए ये capacitor को कैसे लगाना है देख लेते हैं। जो बिजली का दो तार होता है उसमें से एक तार को हम काट लेंगे। तो ये जो मैंने तार को पकड़ा हूँ इसको काट लेता हूँ और इसके बाद में ये जो capacitor का दो तार होता है, ये जो बिजली का एक तार को हमने काटा है उसके साथ में ये दोनों तार को कुछ इस प्रकार से कनेक्शन कर लेंगे, आप लोग देख सकते हैं। और इसके ऊपर में आप इंसुलेशन टेप लगा देना, नहीं तो शॉर्ट सर्किट वगैरह हो सकता है। और ये capacitor को मैंने टेप के माध्यम से इस फैन का जो रॉड है उसमें चिपका लिया हूँ, आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, ये फ़ैन को हम चालू करके देख लेते हैं। अभी मैंने फ़ैन का स्विच को ऑन कर लिया हूँ और ये फ़ैन हमारा घूमना स्टार्ट हो चुका है। देखिए, पहले हमारा फ़ैन जितना भी स्पीड में घूम रहा था अभी भी उतना ही स्पीड में घूम रहा है, आप लोग देख सकते हैं। ना ही इसका स्पीड घटा है और ना ही इसका स्पीड बढ़ा है, बल्कि हमारा फ़ैन प्रोटेक्ट हो चुका है। जब भी हमारा घर में हाई वोल्टेज आएगा तो ये जो capacitor हमने लगाए हैं ये उसको फिल्टर करके 220 या 240 वोल्टेज के आसपास देगा, जो कि हमारा फ़ैन को घुमाने के लिए बिल्कुल सही वोल्टेज है। दोस्तों, आप भी इस प्रकार से 20 या 25 एम एफ डी का एक capacitor को फ़ैन के साथ में लगा के उसको प्रोटेक्शन दे सकते हो। मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और इस प्रकार का वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।